दोस्तों, ये एक 2.5 मेगावाट का solar plant है और यहाँ पर देखिए ये जो सोलर module लगी हुई है, जो हमारी जो प्लेट होती है ना, solar plant, इसको सोलर module बोला जाता है। तो ये जितने भी सोलर module हैं यहाँ पर हमारे प्लांट में 8300 प्लेट लगी हुई हैं, सोलर module लगे हुए हैं। तो सारे के सारे जब वर्किंग कंडीशन में हों तब ये एक दिन में कितनी इलेक्ट्रिसिटी को generate कर सकते हैं, कितनी यूनिट है वो एक दिन में बनाते हैं, तो ये हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं। तो दोस्तों वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर ज़रूर करें। और अगर आप कोई भी दोस्त solar plant का काम सीखना चाहते हैं कि solar plant कैसे वर्क करते हैं, सब कुछ डिटेल में जानना चाहते हैं, तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। और हमने पहले से ही इसके बेसिक तरीके से बताया है कि इस प्लांट को कैसे लगाया जाता है, क्या-क्या वर्क होता है, कैसे इसको मेंटेनेंस किया जाता है। ये सारे वीडियो हमारे इस चैनल पर आपको मिल जाएंगे, आप वो देख सकते हैं। अगर आप बेसिक से बिल्कुल सीखना चाहते हैं कि solar plant कैसे लगते हैं तो आपको बिल्कुल सही जानकारी मिलेगी। आप हमने बिल्कुल बेसिक से बताया है, स्टार्टिंग से बताया है, तो आप वो वीडियो देख सकते हैं और सीख सकते हैं। तो अब बात करते हैं कि ये एक दिन में कितनी यूनिट को generate कर सकता है। तो देखिए दोस्तों, ये हमारी मार्च 2022 की सीट है कि इसमें इसने कितनी यूनिट को generate किया है। तो देखिए यहाँ पर आप देखेंगे first March, second March, third March, तो सभी का हमने रिकॉर्ड बनाया है। यहाँ पर ये सीट है, हमें बनानी होती है। तो आप अगर टोटल जो यूनिट है कितनी generate करता है पर डे की, तो ये देखिए यहाँ पर फर्स्ट मार्च को देखेंगे तो यहाँ पर देखिए total generation in K W H ये दिखा रहा है यूनिट में। तो आप डेट के सामने यहाँ पर इस वाले कॉलम को देखेंगे तो आपको सारे डेज की जो, जो भी हमारी डेट है कितनी यूनिट बनाई है इसने generation दिखाएगा कि कितनी यूनिट इसने generate की है। और देखिए यहाँ पर ये जब कॉलम देखेंगे आप तो यहाँ पर देखेंगे तो ये हमारे दो पीसीयू लगी हुई हैं, तो ये पीसीयू वन का generation रिकॉर्ड है और यहाँ पर देखेंगे पीसीयू टू का है। और आप दोनों को यहाँ पर ये प्लस करेंगे तो दोनों का जो टोटल generation होती है वो हमारे इतने आ जाती है, यहाँ पर प्लस होके आती है सभी की। और ये डिपेंड होता है हमारा सोलर रेडिएशन पर, अगर किसी दिन धूप भी कम रहती है तब भी ये solar plant है वर्क करता है, यूनिट को generate करता है। लेकिन अगर आप यहाँ पर वेरिएशन देखेंगे तो ये थोड़ा जो है रेडिएशन अगर कम होता है उसके कारण से यहाँ पर ये generation है थोड़ी कम हो जाती है। यहाँ पर देखिए कभी ज़्यादा हो रही है कभी कम हो रही है, तो ये फ़र्क होता है हमारे रेडिएशन पर कि किस दिन कितनी रेडिएशन है, सोलर रेडिएशन है, उस हिसाब से ये generate करते हैं। तो यहाँ पर देखिए अगर आप इसकी पीक वैल्यू देखेंगे तो ये पीक वैल्यू होता है जो हमारा 2.5 मेगावाट का जो solar plant है, लेकिन ये यहाँ पर देखिए कहीं 1.5 मेगावाट या 1.6 ये किलोवाट में है यहाँ पर। तो देखिए इतनी यूनिट ही ये वो पीक वैल्यू होती है, इतनी ही generation इसकी होती है, क्योंकि कोई भी solar plant है वो 100% इफिशिएंसी नहीं देता है, इसकी 80% 90% तक इफिशिएंसी रहता है और इससे कम भी हो जाता है कभी-कभी।
तो ये हमारा लोकेशन पर डिपेंड होता है किस लोकेशन पे कितना कैसे वर्क करता है। तो यहाँ पर देखिए ऐसी लोकेशन है इस प्लांट की कि यहाँ पर बहुत ज़्यादा धूल होती है, जो सड़क भी वहाँ से गुजरती है पास से। तो यहाँ पर सोलर module के ऊपर धूल है वो बहुत ज़्यादा आ जाती है, जिसके कारण इसकी इफिशियंसी है वो बहुत ज़्यादा कम होती है। एक बार वॉशिंग होने के बाद भी इसको वॉश जब कर देते हैं तो क्या होता है, यहाँ पर सुबह सुबह बहुत ज़्यादा ओस होती है जो वो गिरती है, पूरे module पर आ जाती है और फिर वहाँ पर जो भी धूल उड़ती है वो उससे module से जाके चिपक जाती है। तो इसके कारण क्या है, इसकी यहाँ पर एफिशिएंसी थोड़ी कम होती है। लेकिन जब किसी दिन बारिश अगर हो जाती है तो ये सारे module एक साथ क्लीन हो जाते हैं। तो उस कंडीशन में ये हमारा 2.1 या 2.2 तक ये जनरेशन देता है, जनरेट करता है प्लांट। तो ये डिपेंड होता है इसकी जो इफिशियंसी है वो कंट्रोल होती है डायरेक्टली जो धूल आ जाती है अगर module पर। अगर आपके यहाँ प्रॉपर धूल को हटाया जा रहा है, क्लीनिंग किया जा रहा है module का, तो आप इससे ज़्यादा इफिशियंसी इससे ले सकते हैं। तो यहाँ पर जिस प्रकार से धूल बहुत जल्दी आ जाती है, एक दिन module वॉश हुआ दो तीन दिन में बहुत ज़्यादा धूल आ जाती है, तो इसीलिए यहाँ पर इफिशियंसी इसकी कम होती है। तो देखिए इस प्रकार से आप पूरी शीट को देख सकते हैं, पूरा इसमें रिकॉर्ड बनाया जाता है। देखिए दोस्तों इस प्रकार से इसकी जनरेशन होती है पर डे की, कभी दस हज़ार होती है, कभी ग्यारह हज़ार होती है, कभी नौ हज़ार होती है, कभी बारह हज़ार हो जाती है। तो इस प्रकार से ये जनरेशन देता है, टोटल रेडिएशन पर डिपेंड होता है। तो दोस्तों अगर आप solar plant की सारी जानकारी लेना चाहते हैं तो हम डिस्क्रिप्शन में आपको इसकी प्लेलिस्ट का लिंक दे देंगे, आप वहां से उस वीडियो को देख सकते हैं, सारी वीडियो आप देख सकते हैं और आप इससे बहुत कुछ सीख सकते हैं। हमने बिल्कुल डिटेल में आपको बताया है।